मात्र बीस रुपए का नारियल और हज़ारों का काम। आज नारियल की हम ऐसी डिश बना रहे हैं जो मार्केट में हमें काफ़ी महँगे दामों में मिलती है और इस नारियल को मात्र बीस रुपए में ख़रीदा गया है। इस नारियल का पानी निकाल कर इसे काट कर बस इसे हम फ्राई कर रहे हैं। आप चाहें तो कुकिंग ऑयल में इसे फ्राई कर सकते हैं या फिर आप इसे देसी घी में भी फ्राई कर सकते हैं। दोनों में दोस्तों यह बेस्ट रहेगा। और दोस्तों इस चीज़ को अक्सर हम घरों में अमूमन बनाते नहीं हैं। आगे की जानकारी दूं दोस्तों, उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप हमारी ये वीडियो देश के कौन से कोने से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ ताकि मैं आपको thanks कर सकूं। हमारा पिछला thanks जाता है अमर सिंह जी को बठिंडा से और रीटा जी को अहमदाबाद से। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, हमने दो नारियल यानी बीस और बीस चालीस रुपये खर्च करके दो नारियल ले लिए हैं और इनको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरीके से घी में अच्छे से डाल के फ्राई कर लेंगे। आपको दोस्तों इसको ज़्यादा जलाना नहीं है, बस हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाए यानी इसका कलर जो है वो ब्राउन हो जाए तब तक आपको इसे घी में पकाना है। अब दोस्तों इस नारियल के मैं जितने फ़ायदे बताऊं दोस्तों आपको उतने ही कम है, क्योंकि बहुत ही ख़ास चीज़ हम आज बना के तैयार कर रहे हैं जो कि हमारे शरीर के लिए भी बहुत अच्छी होने वाली है और दोस्तों ये खाने में भी उतनी डिलीशियस होने वाली है। तो आप देख सकते हैं धीरे-धीरे इनका कलर है वो थोड़ा सा हल्का सा ब्राउन होना स्टार्ट हो गया है। तो हम इसे एक अलग प्लेट में जो है निकाल लेंगे। इस तरीके से आप करछी की मदद से एक अलग प्लेट में आप इसे निकाल लीजिए और निकालने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। आप इसे निकालने के बाद एक मिक्सी का जार लीजिए, मिक्सी के जार में आप इसे ऐड कर दीजिए। हमें दोस्तों नारियल बचा के नहीं रखना है, जितना भी नारियल हमने फ्राई किया है वो सारा का सारा हमें इसके अंदर ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद दोस्तों क्या करना है, चलिए वो भी हम देख लेते हैं। आप इसमें दोस्तों ऐड कर दीजिए कुछ काजू, पाँच से दस काजू आप इसमें ऐड कर दीजिए। फिर दोस्तों थोड़ी सी किशमिश, पंद्रह से बीस किशमिश ऐड कर दीजिए इसमें और इसको आप ढक्कन बंद के बंद करके अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए। फिर दोस्तों थोड़ा सा आप उसी कढ़ाई में घी डालिए और फिर दोस्तों हमने जो नारियल को अच्छे से ग्राइंड किया था वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद आप इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा दूध, लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा इसको अच्छे से थोड़ा सा पका लेते हैं ताकि इसमें जितना कच्चापन थोड़ा सा है वो और निकल जाए। फिर दोस्तों हम इसमें ऐड करेंगे दूध। अब दोस्तों हमने इसको पका लिया है थोड़ा हल्का। अब दोस्तों आपको इसमें लगभग डेढ़ कप के आसपास इसमें ऐड करना है दूध। दूध ऐड करने के बाद आप इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे पका लीजिए। जब भी दोस्तों आप मार्केट में जाएं तो इस चीज़ का आप रेट पूछ लीजिए, आपके जो दोस्तों हैं वो तोते उड़ जाएंगे, क्योंकि आपने कभी सोचा नहीं होगा मात्र बीस रुपए के नारियल से हम इतनी महंगी चीज़ घर पे ही तैयार कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों ये चीज़ जितनी खाने में ज़्यादा टेस्टी होती है उतने ही ज़्यादा हमसे लोग पैसे वसूलते हैं मार्केट में। तो आप देख सकते हैं, तो हमने अब इसमें फ्लेवर के लिए दोस्तों दो इलायची को भी इसमें ऐड कर दिया है। जब भी दोस्तों आप मार्केट में जाए तो इस चीज़ का ध्यान रखें और इसका जो रेट है वो ज़रूर पता करके आएँ और फिर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आके ज़रूर बताएं। और अब हमें इसमें ऐड कर देना होगा मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर से दोस्तों एक यूनिक सा टेस्ट इसके अंदर आएगा। और अब हमें इस मिल्क पाउडर को इसके अंदर अच्छे से मिक्स कर लेना है। आपको दोस्तों अगर वाइट कलर पसंद नहीं है या फिर दोस्तों आप इसे खूबसूरत दिखाने के लिए कलर देना चाहते हो तो आप इसमें फूड कलर भी डाल सकते हो। मैं तो दोस्तों इसमें फूड कलर ऐड करूँगा ताकि यह दिखने में और भी ज़्यादा सुंदर हो और यह खाने में और भी ज़्यादा हमें टेस्टी लगे। तो आप देख सकते हैं हमने इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हमें इसमें ऐड करनी होगी चीनी। अब दोस्तों चीनी लगभग मैं इसमें चार से पाँच चम्मच के आसपास ऐड करूँगा, क्योंकि दोस्तों नारियल भी मीठा होता है, मिल्क पाउडर भी मीठा होता है और दूध भी जो होता है वो मीठा होता है, इसलिए मैं इसमें ज़्यादा मीठा ऐड नहीं कर रहा हूँ। इतने में दोस्तों काफ़ी हद तक मीठा हो जाएगा, जो कि मुझे काफ़ी पसंद है। आप चाहें तो दोस्तों अपनी आवश्यकता अनुसार इसमें मीठा ऐड कर सकते हैं। अब हमने इन चीनी को अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब दोस्तों आप इसमें ऐड कर दीजिए लगभग चुटकी भर फूड कलर, जो भी आप इसमें कलर देना चाहें। ऑरेंज कलर दोस्तों बढ़िया होता है, क्योंकि अक्सर हमें जो भी चीज़ बनाते हैं, हलवा बनाते हैं, मिठाई बनाते हैं, घर में अक्सर हम उसमें यही कलर देते हैं। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा प्यारा कलर इसमें आ गया है। और अब दोस्तों हमें जब तक यह हमारे पैन को अच्छे से ना छोड़ दे, अच्छे से ना पक जाए, तब तक हमें इसमें पकाना है। अब आपको दोस्तों इसमें और कोई भी चीज़ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो आज हम नारियल की यह ख़ास चीज़ बना के तैयार कर रहे हैं वो है दोस्तों नारियल का हलवा। अगर आप चाहें तो दोस्तों इससे नारियल की बर्फ़ी भी बना सकते हैं। मुझे नारियल का हलवा खाने का मन था, इसलिए मैं आज इसका हलवा बना रहा हूं। तो अगर आपको नारियल की बर्फ़ी बनानी है तो इसको दोस्तों थोड़ा सा अच्छे से आप और पका लीजिए, ताकि आपकी जो बर्फ़ी है वो एकदम बिल्कुल अच्छे से जम के सेट हो चुके। अब दोस्तों मैंने इसे अच्छे से पका के हलवा बना लिया है और एक अलग प्लेट में निकाल लिया है। दोस्तों कैसी लगी है आज की हमारी यह खास डिलीशियस रेसिपी, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और दुनिया के कौन से कोने से आप हमारी यह वीडियो देख रहे हैं ये भी ज़रूर बताएं। और ऐसी ढेर सारी डिलीशियस और यम्मी रेसिपी के साथ दोस्तों हमारे साथ जुड़े रहें, क्योंकि मैं हर रोज़ आपके लिए एक ऐसी ही डिलीशियस रेसिपी लेके आता हूँ। अब मैं चलता हूँ दोस्तों, मुझे दीजिए अलविदा। आप अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रखिएगा। मैं मिलता हूँ आपको एक ऐसी ही और डिलीशियस और यम्मी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों bye bye, take care, see you.